हेलो अबरिबड़ी कैसे हुआ आप सब अम्हीत करता है आप सब बहुत अच्छों कर आपके जो ट्रेडिंग सिक्सरेप पर काफेचे चल रहे होगी जोस्तों आज के इस वीडियो मां बात करने में वाइटिलेटी ब्लास्ट के एक मात्र मैच के बारे में ससेक्स वर्सेक्स ह और आर्निंग हो सके ठीक है तो वीडियो को लाश्ट तक देखो कुछ ने कुछ इंपॉर्टेंट और कुछ ने कुछ नॉलेजबल जरूर से मिल जाएगा ठीक है वीडियो मां के बंडे से पहले कुछ बाते बाता दू कि अगर आपने तक टेलेग्राम चैनल जोईन नहीं कुछ भी हो मेरे भाई तो कॉमेंट बॉक्स में बता हूं मैं हमेशा रिप्लाइज जरूर से करता हूं कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हो वहां भी मैं रिप्लाइज कर दूंगा लिंक आपको उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है तो आपको मैं बता दू यह जो मैच है फिलाल आज एक मात्र मैच है तो इसको हम सुरू करते हैं ठीक है ससेक्स वर्सस हमसार दोनों टीमें काफी अच्छी है अब मैं कुछ इंपोर्टेंट बात है और कुछ ऐसा पर बोला था कि फिलिप साल्ट को आपको बाई ज़रूर करना लवक सारे लोगों ने बाई किया था और आउडव स्टॉक भी हो गयते बहुत जल्दी मैंने बाई नहीं कर पाया था था थोड़ा सा फाइनेंसल इसू हो गया था पैसे नहीं थे उसमें इतने जादे इसकी बड़ कोई बात नहीं है आप उमीद करता है आप सबने बाई जरूर किया होगा और प्रॉफिट भी आप सबको बहुत हुआ होगा ठीक है अब देखो मैं बता हूँ एक इंपॉर्टेंट बास ससेक्स के साइट से देखो ध्यान से ससेक्स का जो ओपेनर है फिलिप साल्ट विगेट कीपर है ठीक है फिलिप साल्ट को छोड़ के जितने भी प्लेयर है नमबर दो से लेकर साथ आठ तक ठीक है सारे के सारे प्लेयर आल राउंडर है प्योर आल राउंडर ओके एक्जांपल मैं बताता हूँ फिलिप साल्ट ओपन करते हैं उनके साथ ओपन करते हैं driving head batting balling दोनों करा लेते हैं आप लोगों ने देखा भी होगा county championship में इत अल्रडी सबको पता भी होगा two recruiting दोनों करते हैं बात करें बैटिंग ओडर में प्लेयर्स हैं सबके सब बैटिंग बॉलिंग यानि का अल राउंडर है ठीक है तो यह काफी अची बात है जिसको वेज़े से कहीं नहीं आपको जो ट्रेटरने में थोड़ा बहुत फायदा तो जरूर से होगा क्यूंकि आप सोचो कि नंबर 2 से यह आप क्यूंकि उसको चांसे उतने नहीं मिलते हैं लॉजिक सब चीज है सिम्पल चीज है बटे यहां आपको फायदा मिलेगा कि आपको आल राउंडर ऊपर मिल जाएगा बट एक थोड़ा समय ब्रॉबैक भी बता दो देखो ब्रॉबैक यह कि इनके बस बॉलर्स भी काफी चाने लगते हैं तब कहीं-कही न जाके इनको यूस किया जाता है like rabhi bopara भॉपिर david framework तो अल्रेडी बॉलिंग कराते हैं बट रभी बॉपारा की बात करें एप Dealer Rawlings इसके बात करें इनको कहीं-कहीं तब जाके बॉलिंग मिलती है जब frontline बहरां जाके लेकिन यह भी किसी ना किसी दिन बॉलिंग जरूर से करा सकते हैं यह एक एडवांटेज आपको मिलेगा ठीक है चौरह मैं बताता हूँ ट्रेड की इनके उपर करना है डिलर रॉलिंग देख सकते हो यह सारे फ्रेक्टर्स हमको मजबूर करना है कि हम इनके उपर ट्रेड करने ठीक है तो आप इनको एक इंपोर्टेंट पिक मान के चल सकते हो जाओर है, क्याकि देखो वाइटिंग उपर कर रहा है और प्रैसकार काफी कम है और प्रैस जादा हो थेज हैए अब देखो आप सबको पता होगा कि रभी बपारा का in comparison to him, हम आने जहां तक देखा है, रभी बपारा का उतना strike rate नहीं है, थोड़ा सा long inning खेलते हैं लेकिन थोड़ा slow रहता है, मैं ऐसा नहीं बोला कि strike rate अच्छा नहीं रहता है, बट थोड़ा slow रहता है in comparison to Rollins, ठीक है, तो यहां से दोनों players हमारे लिए important है, और strike rate क्यों matter करता, मैंने आपको समझा भी दिया है, यहां से दोनों players को आप buy कर सकते हो, या फिर आप चाहते हो, तो इन दोनों में से किसी एक को buy कर सकते हो, most importantly, आप कहो तो price के हिसाब से देखो, तो Rollins को buy करोगे, और अगर थोड़ा सा trust और confidence की बात करोगे, तो वो रभी बोपारा पर है, तब उनको पर trade करो, क्योंगी जाहिर सी बात है, तो रभी बोपारा ने बहुत सारे matches खेल है, international, leagues और टीरो ने, जितनी में मैं सब में बहुत अच्छा perform भी किया, और काफी experience है, हथ से जाधा experience, काफी old player है, तो इसकी व मान के चलो, तो 47 के price में है, अभी, match के दरान आपको 45 तक मिल जाएंगे, लेकिन जो इनको all time high है, दोस्तों, वो जाधा नहीं है, 55 के आसपस है, ठीक है, तो मतलब है कि इन्होंने अभी last 28 days में, या फिर last 28 matches में, sorry, मैंने days बोल दिया, last 28 matches में, इन्होंने 50 super का price नहीं दिया लेकिन, मैं stat को भी मानता हूँ, हद से जाधा stat मानना भी सही है, देखो, अब 50 से उपर प्राइस नहीं दिया है, तो इसका मतलब किया कि इसकी जो, मैं बोलू, consistency वो कम है, इन्होंने अभी पिछले match को अच्छा perform किया, अब 2-3 match में फिर बुरा खेलेंगे, फिर इनका जो price tag 50 का, इसको cross नहीं कर पाएंगे, समझ रहा हूँ, हाला कि देखो, records कभी भी बन सकते हैं, कोई भी बना सकता, इसमें no doubt, कोई दोर आए नहीं है, लेकिन, जहां तक हमको, मेरे पास data है, हम लोगों के पास data, उसके अनुसार, 50 का इन्होंने tag cross नहीं किया, फिर जितना भी all trade ना करने का reason है, वो ही है, कि इन्होंने देखो, 36% के profit में है, यानि कि अगर आपने इनको पिछले match में buy किया होता, तो अभी आपके पास, कुछ profit ज़रूर होता है, समझ रहो, profit होता कि नहीं होता, लेकिन अभी आप buy करोगे, आज के दिन, तो यह समझो, कि आपने जो पि ने 10 रुपया नुकसान में खरीदाया, प्लेयर को, simple सा logic है, business का model आप सब समझते होगे, ठीक है, profit हाला कि आप कमा सकते हो, no doubt, but 10 रुपया कमा होगे, याद रखना, ठीक है, हमेशा कोसिस करो, player all time low पे रहे, तो buy करो, ठीक है, simple logic है, कभी भी उठते हो, ग्राफ पे buy करोग तो याद रखना हमेशा आपका उतना रुपया नुकसान नहीं होगा, जितना कि वो ग्राफ उठ चुका होगा, समझ रहो, बात करें, देखो, डेविड वीज की, 50 के price में, अगर आज 45 तक मिलते हैं, तो इंपॉर्डेंट पिक हो जाएंगे, इसलिए, कि balling भी कराएंगे जबर जस्त, चार ओबर तो कराएंगे, कराएंगे, जहां तक मुझे पता है, और अगर खराब balling हो जाती है, शुरू के ओबर, तो हो सकता है, इनको balling ना दिया जाए, फिर बाद में, क्योंकि ballers भरे पड़े हैं, टीम में, तो इसके वज़े से, और batting भी पता है, आप स चलते हैं, तो अची profit दे सकते हैं, लाजिक उमीद करता है, इतना समझ में आ गया होगा आपको, और अगर आप थोड़ा पैसा बचाना चाहते हो, तो डिले रॉलिंस और अभी बो पार अच्छे pick हैं, वैसे मुझे लग रहा है, कि आज डेविड वीस 45 के दाम में आही जा है, इन्होंने लिक्स जो वो है, बॉलिंग के दम पे, काफी सटीक गेदवाजी रहती है, इनकी, हाला कि IPL में पिटा जाते हैं, वो अलग बात है, लेकिन इनकी सटीक गेदवाजी रहती है, और बैटिंग भी अगर पिलती है, तो 10-20 अरन तेजी से बना सकते हैं, जादा जादा नहीं होती, हाला कि बैटिंग बालिंग करा सकते हैं, इसकी वज़े से अगर आप कंसीडर करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, पचास के प्राइस में, जहा तक मुझे लग रहा मिल जाएंगे आपको, चीक है, मैं इंपोर्टेंट नहीं बोलूँगा, एक प्लेयर को म जरूर से बोलता, George Garten, मैंने सोचा भी पिछले मैच में आपको बता दू, बढ़ देखो, बॉलर लिखा हुआ है, तो इसलिए, अगर मेरे पास पैसा रहा होता, अगर मुझे ट्रेट करना होता, तो मैंने जरूर George Garten पे ट्रेट जरूर से किया होता, मैं इनको बहुत इनको बनाया था, बट अभी इनको ट्रेट करने का कोई इनको उपर मतलब नहीं है, 58 is a high price, तो छोड़ दो इनको, देखो, Jofra Archer, खेलेंगे ने, अगर खेलते तो important pick हो सकते थे, हाला कि price कम होती, बट कोई नहीं, इनको छोड़ देते, important pick देख लो बस, Rabi Bopara, dealer Rollins, David Veeze, ये कुछ important pick है, फिलिप साल्ट, ये चार लोग है, अब चार लोगों में से आपको choose करना है कि आप कि इनको उपर trade कर सकते हो, ठीक है, इन में से किसी को उपर भी आप जा सकते हो, या फिर हर किसी को उपर जा सकते हो, trade करने कोई problem नहीं है, सब को chance अच्छे से मिलता, सब balling betting दोनों कराते हैं, ठीक है, मेरे लिए पूछोगे तो मेरे लिए इंपोर्टेंट हो जाएंगे, रभी बोपारा और डिलर रॉलिंस बस दो ही player है, जिनको उपर trade किया जा सकता है, price come है, और अच्छे batsman और baller दोनों है, ठीक है, बात करें हम देखो, इधर का तो आपको सम साथ में यह सोचोगे कि मुझे पता था कि यह player अच्छा है, फिर मैंने उसको बाते क्यों नहीं किया, समझ रहो, मैं जितना analysis बता रहो, जितनी बाते बता रहो, उसको सुनो, समझो, फिर अपना दिमाग यूज करो, और फिर सोचो कि कोल्स आपके लिए trust बर दी, आपको क प्रिस्ट नहीं खेल रहा है, देखो, ईयान, होलेंड, यूज के player अच्छे player है, 36 के price में आ चुके है, अब देखो, आपने देखा होगा, होलेंड का price काफी increase हुआ था, county championship में, और अभी देखो, 36 पे आगा है, price इनकी down होगी, क्यों, क्योंकि, इनको जो biting order में भेजा जा कोई मतला भी नहीं है, यह आपको खेलते हुए नहीं मिलेंगे, रेली रोशो, काई रेबोर्ड मी नहीं मिलेंगे, machine crane देखो, machine crane हमें इसा wickets इनोंने निकाले, जैसे मैंने George Garton को बताया, इनोंने भी हमें इसा wickets निकाले और जरुवत पढ़ने परहंस भी बनाया है, परिजन तो first ballers, like चाहें वो test हो, चाहें वो T20 हो, ठीक है, T20 में ज्यादातर spinners हमेशा wickets निकालते हैं, मैंने देखा है, examples में बहुत सार है, Callum Parkinson, या फिर Matthew Parkinson, अब इन लोग को देख सकते, तो इसी प्रकार से, Liam Livingstone को देख लो, यह लोग मतलब wickets निकाल लेते, जितने भी spinners, Danny Bricks को देख लो, यह सब अच्छे players हैं, और wickets हमेशा spinners को मिलते हैं, उनको runs भी ने जल्दी पड़ते, वो अलग बात है, किसी दिन run पड़ गया, वो खैर अलग की बात है, मैंने जितना दा follow किया, वहाँ पर wickets जरूर मिलते हैं, ठीक है, तो मैंसन क्रेन के उपर ट्रेड कर लिया, आपको भी मैं कहूंगा इस price पे, दोस्तो 48 इस time चल रहा है, मैच के दौरान मुझे लगता है 45 अगर आते है, 46 तक, तो जरूर से buy करना open करते हैं, और काफी ज्यादा capability है, बाई, England के लिए खेल चुका है player, और all time high की बात करो, तो 70 के करीब की है, तो इनको buy करना काफी important है, simple सा logic है, open करते हैं, अच्छे player है, long lasting player है, लंबी पारियां खेल, तो दोस्तों आप James Wins के उपर जरूर से trade कर सकते हो, ठीक है, अब मैं अगले player की बात करते हो, तबरेज समझी नहीं खेलेंगे, Liam Dawson, देखो, मैंने पहले दिन जभी, हैं सार के पहला मैंसा, तभी मैंने बोला था, James Wins और Liam Dawson, दोनो important pick है, अगर आपने उस दिन buy किया होगा इन लोगों, तो जरूर से आपको profit होगा, हाला कि देखो, अभी Liam Dawson 51 में आ चुक है, थोड़ा सा मैं इनको consider करने बोलूँगा, उस दिन ये मेरे लिए important है, मैंने buy किया था, मुझे profit होगा, अगर आपने भी buy किया होगा, Liam Dawson को, तो profit होगा, तेको मैं एक important जित फिर से सुनो, ध्यान से, अगर आप county championship को follow कर रहे होगा, ठीक है, और ये T20 blast, तो वहाँ पर आप जो players देख रहे हो, उनका जो performance देख रहे हो, वो एकदम opposite मिलेगा, like Louis Reese को आपने देखा, county championship मे इनका परदर्शन, इनका performance काफी low था, county championship में, क्योंकि ये, मैं बताओ, ये काफी 30 strike rate वाले player है, और काफी fast inning खेलने वाले, मतलब, ये छोटे format वाले player है, जहां तक मुझे पता है, अब मैं अगर बात करूँ, James Wins की तो देखो, James Wins batting, sorry, लंबे format भी इन्होंने खेले जैसे कि Liam Dawson आपने देखा, county championship में अच्छी balling हो रही थी, मतलब, विकेट्स रहते थे, बाइटिंग में हमेशा flop, लेकिन वहीं देखो, आप जैसे ही T20 आता है, blast, वहाँ पी इनकी बाइटिंग बाइटिंग दोनों सुधर जाती है, हाला बहुत सारे T20 लीक्स भी खेले ह इन्होंने धाका प्रीमियर ली गया, फिर कोई भी धाका सौरी मैंने बोल दिया, बांगलादेस प्रीमियर ली गया, फिर PSLA इन्होंने अच्छी बैटिंग और बाइटिंग करी हुए, ठीक है, अब वहीं देखो, लुई रीस को आपने देखा, किस प्रकार से उन्होंने ह चुरुआत करी और अभी तक 68% गा रीटर्न उन्होंने दे दिया, आपको सोचो, तो हमेशा देहान रखना मैं जो बोल रहा हूं, उसके बारे में सुनो, और समझो, फिर अपना दिमाग लगाओ, और सोचो कि क्या करना है, मैंने हमेशा बहुत लगब चार-पांस सालों से मैं फॉलो करना हूं T20 ब्लास्ट को, इंग्लिस कांटी चेंपेंशिप को, और मैंने देखा किस प्रकार चे पेर अपोजिट रोल आदा करता है, टेस्ट में और T20 में, ठीक है, तो लियाम डाउसन काफी इंपोर्टेंट पिक, तब थे अभी मैं इनको कंसीडर करने के लि धमाखा किया था इन्होंने, कुछ सालों में और जिसकी वैस इनको चांसेज में मिले थे, राजस्थान रोयल्स के साइट से खेलने के लिए, IPL में, हाला कि यहां पे एकदम फ्लॉप रहे, तो मैं आपको बताता हो, रीजन सिंपल सा है, एक रीजन और जान लो, इनके फ् रूसफूल है, ठीक है, वहीं देखो, इन्डियन जो पिचेज है, इन्होंने इन्डियन पिचेज को उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं किया है, समझ रहे हो, सिंपल सा लॉजिक आप देखते हो, जोनी बैरेश्ट हो, या फिर डेविड वार्नर, सेम ओबर सीज प्रेयर है, इन्डियन में को मिला था, राजस्थान के साइड से खेलने के लिए उपन करते हैं, अच्छा पभाव में से नहीं रहा था उतना सा था, क्योंकि थोड़ा टाइम लगता है, इंडियन पिचेज को उपर बैटिंग करने को, हाला कि वहीं आप देखो कि ऑस्ट्रेलियन पिचेज का भी इफरेंस से ग्राउंड का, एक्सपिरियन का, यह सारी चीज़े मैटर कर दी है, वही चीज मैं बोलो, यहां पर इंग्लिज पिचेज पर काफी अच्छा परफॉर्म करेंगे, लिखके ले लो बैटिंग बॉलिंग दोनों कराते हैं, हाला कि प्राइस काफ बाबाराजम, विराट कोली और रोहिस सर्मा, आसिघर दवन, इन लोग प्लेयर के उपर अगर 50, 60, 70 रुपया तक भी ट्रेड करोगे नो तो आपको कम लगेगा, क्योंकि इनका इनका लेवल काफी आई है, और वही मैं बात करूँ, 80, 60 की इनका भी लेवल काफी आई है, बेवल में है, अपने पीछों सफिक उपर है, और थोड़ा सा जो कंसिस्टेंसी चाहिए वो नहीं है, जो कि विराट कोली में देखने को मिल जागा, आपको बाबाराजम में देखने को मिल जागा, ऐसे कुछ प्लेयर्स है, आपको समझाने, डिविड वार्नर में आप दे कंसिडर, जेम समिस हद से ज्यादा इंपोर्टेंट, इंपोर्टेंट ही नहीं हद से ज्यादा इंपोर्टेंट, मसन क्रेन, आप कंसिडर कर सकते हो, पैसा बसता है तो, और कोई बसता नहीं है, ठीक है, बात करूँ ससेक्स के साइट से देखो, जस्ट आ मिनट, या, या, हाँ देखो जी इंपोर्टेंट रभी बबार है इंपोर्टेंट यह दोने éMPोर्टेंट है हालागि आप इसके बाद फिलिप साल्ट जाएंट 2019 पर कंसीडर कर सकते हो और आपके लिए भी इंपोर्टेंट हो सकते आपका ट्रस्ट थोड़ा सा देखो किसके उपर confidence develop हो रहा है यह दोनों को भी आप consider कर सकते हो simple तो 2 important और 4 consider मैंने बता दिये उम्मीद करते हो इतना सारा वीडियो आपको समझ में आए बार जो मैं कुछ बताया थोड़ा वो जो अपना experience है जो मैंने देखा English speeches को पर English matches को अंदर वो मैंने आपको साथ share किया तो उम्मीद करते हैं उतना आपको समझ में आ गया होगा कहीं कुछ भूल होगी यो कुछ गड़बर बोल दिया मैंने तो उसके लिए माफी जाता हूँ ठीक है तो वीडियो भी इतना है वीडियो अच्छा लगता तो लाइक करो वीडियो चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हो कोई जोर्जवरस्ती नहीं है कोई फोर्स नहीं आप कर सकते हो नो प्रॉब्लम एट आल कोई भी question डाउट कुछ भी हो comment में पूछो ठीक है टेलग्राम को ज़रूर से joint कर लेना क्योंकि बहुत सारे information वही मिलेगी और continuous मिलेगी तो काफी मजा आयागा ठीक है तो मिलते हैं लिए वीडियो तब तक के लिए धन्यवाद जय हिंद